हेलो दोस्तों, welcome back to my यूट्यूब channel. स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में। तो 2023 में हमसे बहुत सारे लोगों ने बात की और बहुत सारे ऐसे लोग थे जो गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट करना चाहते थे, यानी लोअर टी शर्ट मैन्युफैक्चरिंग का काम स्टार्ट करना चाहते थे। तो वो लोग सेटअप तो लगाना चाहते थे, लेकिन उस समय क्या है, ठंडी का सीज़न चल रहा था, तो वो इतनी जल्दबाजी कर रहे थे, हमसे कह रहे थे कि भाई हम लगाएं ना लगाएं। तो हमने उन लोगों से मना किया था क्योंकि वो सीज़न था ही नहीं काम करने के लिए। तो बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने उस समय काम स्टार्ट कर लिया था। तो क्या हुआ, उन्होंने सेटअप लगाया, कारीगर लगाए, फैब्रिक लेके आए, काम कर लिया उन्होंने, ठीक है। तो धीरे धीरे काम करते गए और स्टॉक उनका लगता चला गया, लेकिन माल उनका इतना सेल नहीं हुआ, स्टॉक लगता चला गया, फिर वो पैसा ब्लॉक होने लगा क्योंकि वो सर्दियों का सीज़न होता है और उन्होंने लोअर बनाए तो वो इतना सेल नहीं हुआ। सेल हुआ था लेकिन इतना नहीं हुआ था, तो जिसकी वजह से उनका पैसा ब्लॉक होता चला गया। अब पैसा ही नहीं आएगा तो वो कारीगर को क्या देंगे। देखिए, कारीगर आपके पास तभी रुकेगा जब आप उसे भरपूर काम देंगे, और भरपूर काम देने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी पैसे की। तो पैसा ब्लॉक होने की वजह से उनके पास से कारीगर चले गए और इसी वजह से उनका काम भी उस समय बंद हो गया। तो दोस्तों, उन लोगों ने ये गलती की कि सीजन से कुछ ज़्यादा ही पहले उन्होंने काम स्टार्ट कर लिया। मैं बताता हूँ आपको कि दोस्तों, सीजन से एक दो महीना पहले ही काम स्टार्ट करें, क्योंकि दो महीने आपको मिलेंगे स्टॉक बनाने के लिए, सेटअप लगाने के लिए, जो भी रिक्वायरमेंट होती है वो पूरी करने के लिए। लेकिन आप भाई चार पाँच महीना पहले काम स्टार्ट कर लेंगे तो आप कितना चला पाएंगे उसको? एक महीना चला लेंगे, दो महीना चला लेंगे। भाई कारखाना चलाने के लिए पैसे की ज़रूरत होती है। तो बहुत सारे लोगों को हमने बताया कि भाई जब सीज़न आएगा तो उससे पहले हम आपको बता देंगे कि आपको कब काम स्टार्ट करना चाहिए। सही समय क्या होता है गर्मियों के सीज़न का? तो गर्मियों का सीज़न स्टार्ट होता है मार्च से, और लोअर टी शर्ट की रिक्वायरमेंट होने लगती है मार्केट में फरवरी से ही। तो हमने बहुत सारे ऐसे लोगों को बताया कि भाई आप जनवरी से काम स्टार्ट करें, अगर जनवरी में भी आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप फरवरी से कर लें, पूरा फरवरी आपको मिलेगा स्टॉक लगाने के लिए, और फरवरी में आपका माल सेल भी होता रहेगा, ठीक है। जनवरी में करेंगे तो और अच्छी बात है, तो आपको और ज़्यादा समय मिल जाएगा स्टॉक लगाने के लिए, और बहुत सारी रिक्वायरमेंट होती हैं उसे आप पूरा कर सकते हैं, जैसे कि कस्टमर ढूंढना, होलसेलर ढूंढना, ट्रेडर्स ढूंढना, तो बहुत सारा आपको टाइम मिल जाएगा। आप नए नए लोगों के पास, नई नई पार्टियों के पास जा सकते हैं। तो आप जनवरी से काम स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन जनवरी भी चला गया, बहुत सारे लोग नहीं कर पाए। फरवरी में कर सकते थे, बहुत सारे लोग फरवरी में भी नहीं कर पाए, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अभी काम भी स्टार्ट किया है और उनका रिजल्ट भी अच्छा आ रहा है।
देखिए, मार्च आ गया है और मार्च में बहुत अच्छा काम चलता है, तो अगर आप मार्च में भी मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट नहीं कर पा रहे हैं तो उससे आगे अप्रैल में, मई जून में बहुत दिक्कतें हो जाएंगी आपको मैन्युफैकचरिंग स्टार्ट करने में, क्योंकि उस समय रेट फैब्रिक का बहुत ज़्यादा बढ़ चुका होगा। अभी ये भी फ़ायदा था पीछे एक दो महीना पहले कि फैब्रिक का रेट भी बहुत डाउन था, तो बहुत सारे लोगों ने माल लेके भर लिया, स्टॉक लगा लिया और वो अब बना रहे हैं तो वो उसी रेटों में पार्टी को माल दे देते हैं। और इस तरीके से पार्टियां भी बहुत ज़्यादा हमसे जुड़ती हैं क्योंकि हम पुराने रेटों में उनको माल दे रहे हैं। और जब आप अप्रैल मई जून में काम स्टार्ट करेंगे तो उस समय फैब्रिक का रेट बढ़ चुका होगा, तो क्या है, नए होलसेलर आपसे नहीं जोड़ पाएंगे क्योंकि आप फिर फैब्रिक महंगा लेके आएंगे और फिर महंगा ही पीस आप उसको देंगे, तो वो होलसेलर पहले से किसी और से सस्ता ले रहा होगा तो वो आपसे नहीं लेगा, वहाँ मुश्किल हो जाती है। और दोस्तों इस समय बहुत ज़्यादा काम है, आप यकीन नहीं मानेंगे, मेरे पास भी इतना ज़्यादा काम है, इसी वजह से मैं वीडियो डेली नहीं बना पा रहा हूँ। मैंने जितना भी तीन चार महीने में स्टॉक लगाया था, नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी, ये सारा स्टॉक मेरा बिक चुका है। और अब जो माल बन रहा है वो दोस्तों डेली मेरा बिक जा रहा है। अब ये कंडीशन है दोस्तों, मशीनों पे जब हम माल लगाते हैं बनाने के लिए तो समझ लीजिए वो मशीनों पे ही बिक जाता है, यानी वो स्टॉक हमारा यहाँ नहीं लग पाता है। यहाँ जितना हमारा स्टॉक लगा था, जितना भी था, वो सारा बिक चुका है। और जो अब हम बना रहे हैं वो सारा ऑर्डर पे ही बना रहे हैं। इतना ऑर्डर है कि हम उसे पूरा नहीं कर पा रहे हैं। ये समझ लीजिए कितने सारे ऑर्डर मेरे पास पेंडिंग में पड़े हैं और यही वजह है मैं लोगों को रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं, माल लेना चाहते हैं, तो दोस्तों मैं इसी वजह से आपको रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ। दोस्तों अगर आप भी गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट करना चाहते हैं तो दोस्तों अभी कर लीजिए, इसी महीने में मार्च में ही कर लीजिए। इससे ज़्यादा आप लेट करेंगे तो इससे आपको ही नुकसान होगा, क्योंकि मार्च के बाद आपके ग्रो होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। और अगर अभी आप काम स्टार्ट कर लेते जनवरी में या फरवरी में तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी देता हूं आप ग्रो हो जाते। और जो लोग ज़्यादा सोचेंगे वो समझ लीजिए सोचते ही रह जाएंगे, वो ना 2023 में कुछ कर पाए थे और ना 2024 में वो कुछ कर पाएंगे। वो सिर्फ नॉलेज ही लेते रहेंगे, यूट्यूब देखकर और लोगों से केवल नॉलेज ही लेते रहेंगे। और जो लोग काम करने वाले थे उन लोगों ने काम कर भी लिया है। और हम दुआ करते हैं कि जिन लोगों ने भी नया सेटअप लगाया है वो जल्द से जल्द गिरो हो और उनका काम बहुत अच्छा चले, बहुत सारे ऑर्डर आए उनके पास। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आया होगा और हमारा वीडियो आपको कैसा लगा अपनी राय कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। तो जल्द मिलेंगे इसी तरह की एक और नई वीडियो लेकर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद दोस्तों।